आपके लिए लाइए है शेरल अट के एंजोई तो छेक आउग दीकार आपने दोग में रहा है। शेरोलेट ने अपनी MPV भारत में उतारी है जो कि है शेरोलेट इंजोई लुक में ये गारी डीसेंट है आगे से इसके लुक्स अच्छे है पर जब आप इसे साइड और पीछे से देखते है तो ये बॉक्स लगती है फ्रंट में आपको क्रोम ग्रिल्स मिलते है इंजीन की बात करें तो एंजोई दोनों पेट्रोल और डीजल वेरेंट में अवेलेबल है एंजोई पेट्रोल में लगा है 1389cc की पावरफुल इंजीन जो की 102bhp at 6000rpm की पावर देती है वहीं डीजल में लगा है 1248cc की इंजीन जो की 76bhp at 4000rpm की पावर देती है इंटिरियर्स की बात करें तो शेरोलेट एंजोई में डेशबूर डिसेंट है इसमें लगा है पावर स्टेरिंग, 5-speed manual gearbox, 2-cup holder है AC के आउटलेट के उपर digital watch है इंश्रूमेंट लश्टर भी बहुत नीट है लेग रूम और हेड रूम की अगर हम बात करें तो एंजोई में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं मिलेगा एंजोई में 7-8 एडल्स आराम से सफर कर सकते है मिड्रूम में AC के आउटलेट्स दिये गए है जिससे मिड्रूम और थर्ड रो दोनों को कुलिंग मिले बूट्स पेड्स की कोई प्रॉब्लम नहीं है शेरलट एंजोई में क्यूंके मिड्रो और थर्ड रो दोनों फोल्डेबल है जिससे आप आपकी बूट्स पेड्स बढ़ा सकते है ड्राइवर की तरफ में आपको पाउर विंडोस के बटन है प्लस कॉइन होलर और मैगजिन होलर भी है जब सकते हैं आपकी बूल की कुछ भी है झाल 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 थर्ड रो की विड्डो को आप थोड़ा ओपन कर सकते है ताकि फ्रेश एर का अच्छा सर्कुलेशन होते रहे हेड्लेंज पावरफुल है आप मैन्योली पावर एजिस भी कर सकते है रेर लेंप्स वर्टिकल शेप में है जो की डिसेंट है लुक्स में शेरोलेट एंजोई रेर विल ड्राइव है और मैलेज की बात करें तो 18.2 कम पील की मैलेज है शेरोलेट एंजोई की हमारी एक्सपर्ट रिव्यू है कि एंजोई एक बहुत अच्छी गाड़ी है कमफर्ट एंड स्पेस में कोई शिकायत नहीं है लुक्स की बात करें तो लुक्स डिसेंट है बट अगर बात करें गाड़ी की परपस की तो एंजोई काफी हद तक उसे कमप्लीट करती है 7 to 8 एडल्स आराम से सफर कर सकते है ये एक अच्छी MPV है अगर आपके फैमिली बढ़ी है और आप कार लेने के बारे में सोच रहे है तो ये गाड़ी एक अच्छी डील हो सकती है आपके लिए as compared to price अच्छी उर्पी आपके अच्छी बबार्च कि अधिकोर्स अच्छी है झाल